नमस्कार, रेणुकारानी सीह महादेव चैनल में आप सभी का हर्दी स्वागत हैं। अनादिकाल से ही हिंदू धर्म को प्राचिन धर्म माना जाता है। नारायन और माता लक्षमी की अद्भुत कथा मिलती है कहते हैं कि जिस घर में भगवान विश्णु और माता लक्षमी की पूजा की जाती है वहां सुख सांती का वास होता है। सामप्थ के जीवन भी सुखमे होता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक बार ऐसा भी हुआ कि स्रीहरी को भी माता लक्षमी की बज़ा से रोना पड़ा। आईए जानते हैं इसकी कहानी पोरानी कथाओं में जिक्र मिलता है कि एक बार सिरीहरी धर्ती पर भ्रमन के लिए जा रहे थे तभी देवी लक्षमी ने उनके साथ चलने की अनुमती मांगी। कई बार कहने पर भग्वान विश्णू ने कहा कि वर साथ चल सकती हैं लेकिन उन्हें एक सर्थ माननी होगी। थी कि वह खुद को रोक नहीं सकी और सामने दिख रहे बगीचे में चली गई इसके बाद उन्होंने उस बगीचे से एक पुस्प तोड़ लिया और भगवान विश्णू के पास वापस चली आई उन्हें देखते ही स्रीहरी रो पड़े तभी माता लक्षिमी को उनकी सर्त याद आ गई तब भगवान विश्णू ने कहा कि बिना किसी से पूछे उसकी किसी भी बस्तू को चुना अपराद है देवी लक्षिमी को अपनी गलती का एहसास हुआ और उन्होंने भगवान से छमा मांगी लेकिन स्रीहरी ने कहा कि इस गलती की माफी उस बगीचे का माल ही दे सकता है उन्होंने कहा कि अब उन्हें उस माली के घर में दासी बनकर रहना होगा देवी लक्षिमी ने उसी जण गरीब और रत का रूप धारन किया और सीधे उस माली के घर पहुँच गई माली ने कभी उनसे खेत में काम करवाया कभी बगीचे में तो कभी घर में लेकिन एक दिन उसे पता चला कि वह दासी कोई और नहीं माता लक्षिमी है तो वह रो पड़ा कथानुसार माली ने मालक्षिमी से छमा यासना की और कहा कि जो कुछ उनसे करवाया वह सब अज्यानता वस इसके लिए वह उन्हें माफ कर दें मालक्षिमी ने मुस्कुराते हुए कहा कि जो भी थी वह नियती थी इसमें उसका कोई दोस नहीं है लेकिन जिस तरह उसने मा को अपने परिवार का सदस्य समझा उसके लिए वह उसे आजीवन सुक सम्रद्धी का बर्दान देती हैं देवी लक्षमी ने कहा कि माली और उसके परिवार के सदस्यों को जीवन में किसी तरह का कष्ट नहीं भोगना पड़ेगा इतना कहकर देवी अंतरध्यान होकर विश् जय भारत